मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ अब जान का सबसे खराब रोग क्या है? मोटापा मोटापा कम करना है, तो भरपेट गुड़ खाईए, भरपेट तिल खाईए, भरपेट मुंगफली खाईए, मोटापा भी कम हो जाएगा तो गुड़ खाईए, मेरा कहने का मतलब यह है अब गुड के कितने preparation है हमारे घर में गुड का तिल का preparation एक है तिल पट्टी कहते है गजक गजक तो भरपूर गजक खाईए क्यों खाईए जी तिल है और गुड है गुड में जो chemical है organic तिल में लगवक वही सब है जो गुड में तिल भी छारी है गुड भी छारी है और दोनों छारी चीज़े खाएंगे तो पेट के अमलों को balance करती रहेंगी तो तिल गुड रोज खाईए मने तिल की पट्टी बनाईए गजक बनाईए नहीं तो तिल का लड़ू बनाईए गुड के साथ बनाईए फिर इसी तरह से मुंगफली है मुंगफली भी छारी है और गुड भी छारी है तो मुंगफली और गुड मिलाके वो पट्टी आती है वो खाईए बच्चों को खिलाईए और आपके पास जो भी प्रप्रेशन है गुड तिल के, गुड मुंगफली के वो सब बनाईए और ये जो 3-4 महीने हैं नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक भरपेट खाईए, भरपूर खाईए क्योंकि इस समय आपके शरीर को इनी की जरूरत है तो कफ जिन्दगी से बहुत दूर रहेगा तिल खा रहे हैं, गुड खा रहे हैं, मुंगफली खा रहे हैं कफ बढ़ने की बिलकुल संभावना नहीं तो जिन्दगी में कफ के रोग आने की संभावना नहीं अब जानते कफ का सबसे खराब रोग क्या है? मोटापा, मोटापा कम करना है तो भरपेट गुड खाईए, भरपेट तिल खाईए, भरपेट मुंगफली खाईए, मोटापा भी कम हो जाएगा आपको डर है ना तिल खाएंगे जी उसमें से तेल है तेल तो है तिल में, लेकिन वो HDL वाला LDL वाला नहीं है, VLDL ये मोटापा जो है ना वो VLDL और LDL का चक्कर है HDL जैसे ही बढ़ेगा, मोटापा अपने आप कम हो पेट अंदर ही जाएगा आप में से कोई भी मेरे कहने पर तीन महीने एक एक्सपरिमेंट कर लीजे तिल चबा चबा के खाईए खाने के बाद तीन महीने के बाद वजन ना पेंगे 8-10 किलो कम मिले, कम से कम इतना कम मिले खाना खाया, खाने के बाद आप सौफ खाते हैं ना सौफ की जगे तिल खाया और काला खाया, तो और ज़्यादा वजन कम मिले काला तिल एक है सफिद, काले के गुनवत्ता सफिद से भी जादा है लेकिन ये इनी चार महीनों में गर्मी में अगर आपने यही तिल खाया तो प्राबलम है बागवटी जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है, ये फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत जादा लिबरल हों तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करिए या खतम करिए फिर कुछ और चीज आएगी, वो क्या आएगी वो मैं बता दो लेकिन आप ये करके देख लीजे, छार चीजों को जादा उपयोग आप करेंगे वजन आपका कम होता जाएगा, पेट का अमल कम होता जाएगा घुटनों के अंदर का जो कही बार कहते हैं न, डॉक्टर यूरिक एसिड जमा हो गया जी यूरिक एसिड, यूरिक एसिड क्या है, अमली ही तो है, तो ये यूरिक एसिड आपको कम करना है तो गाट के सब जो मने, जोडों के दर्द आपको कम करने हैं, तो इन के लिए ये सब चिकितसा बताईए है तिल है गुड है और मैंने एक चीज बोली थी कि अगर आप जेन नहीं है तो शहद है शहद में बागवटी जी कहते हैं छोटी मदुमक्षी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको पूछ ली जाए दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइ Android एप डाउनलोड करना ना भूलें